हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं UKPSC के अपकमिंग एग्जाम्स के लिए Uttarakhand Current Affairs के बारे में। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, आपके आगामी एग्जाम्स के लिए करंट अफेयर्स दोस्तों बहुत ज़रूरी है, क्योंकि Ukpsc Current Affairs से संबंधित प्रश्न एग्जाम में जरूर पूछता ही पूछता है दोस्तों। इसलिए आज की इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको जनवरी 2022 से लेकर के दोस्तों जून 2022 तक के महत्वपूर्ण 100 इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ये वीडियो बनाई हुई है। आप लोगों में से कई सारे दोस्तों के लगातार कमेंट्स आ रहे थे, तो उसी के रिगार्डिंगली दोस्तों मैंने जनवरी से लेकर जून तक की आपकी करंट अफेयर्स की ये वीडियो बनाई हुई है। इसमें आपके महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं जो कि आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें दोस्तों। इसके बाद में मैं आपकी दूसरी वीडियो बनाऊंगा दोस्तों, जो कि दिसंबर महीने में बनाऊंगा, और जुलाई से लेकर नवंबर तक के पूरे करंट अफेयर्स में आपको उस दिसंबर तक वाली वीडियोस में दे दूंगा। इसी के साथ साथ दोस्तों आप लोगों को पता होगा कि करंट अफेयर्स की हमारी मंथली सीरीज चलती है। हर मंथ में आपको month by month current affairs करवाते रहता हूं। तो अगर आप वो सीरीज को डिटेल से पढ़ना चाहते हैं करंट अफेयर्स को, तो उन वीडियोस को देख सकते हैं। और यहां पर मैंने आपको सिक्स मंथ्स का करंट अफेयर कवर अप किया हुआ है, और I hope दोस्तों ये प्रश्न आपको अच्छे भी लगेंगे, और एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ही मैंने ये प्रश्नों का संकलन भी किया हुआ है। और करंट अफेयर्स दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, यह हमारे ओनली उत्तराखंड के करंट अफेयर्स दोस्तों। जल्द ही मैं इसी प्रकार से आपके लिए भारत के करंट अफेयर्स का भी एक वीडियो लेकर आऊंगा। तो वीडियो पसंद आती है तो यार वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। और हाँ, अभी तक आपने हमारी Application डाउनलोड नहीं करी हुई है तो प्ले स्टोर से आप हमारी application Uttarakhand GK very easy tricks को भी जरूर डाउनलोड कर लें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज के इस वीडियो को। पहला हमारा प्रश्न है कि राज्य के कितने व्यक्तियों को भक्त दर्शन उच्च शिक्षा गौरव पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। तो सबसे पहले आपको याद रखना है दोस्तों, जो ये भक्त दर्शन पुरस्कार है वह यह दोस्तों उच्च शिक्षा के क्षेत्र में दिया जाता है, और इसका पूरा नाम है भक्त दर्शन उच्च शिक्षा गौरव पुरस्कार, जिसमें दोस्तों 2021 में तीन लोगों को इससे सम्मानित किया गया था। कौन कौन? डॉक्टर अहमद परवेज, प्रोफेसर कमल किशोर तथा डॉक्टर अशोक कुमार। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि शैलेश मटियानी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो शैलेश मटियानी पुरस्कार भी दोस्तों शिक्षा के क्षेत्र में ही दिया जाता है। ठीक है, तो शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने हेतु राज्य के कितने लोगों को 2021 में शैलेश मटियानी शैक्षिक उत्कृष्टता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो 2021 में दोस्तों इससे 18 लोगों को सम्मानित किया गया था। अगला हमारा प्रश्न है किस वर्ष से सुंदरलाल बहुगुणा प्रकृति एवं पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार प्रदान किया जाएगा? तो 2023 से दोस्तों प्रत्येक वर्ष सुंदरलाल बहुगुणा प्रकृति एवं पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार प्रदान किया जाएगा, जो कि पर्यावरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने वाले व्यक्तियों को दिया जाएगा। और 5 जून 2023 से प्रतिवर्ष इसकी शुरुआत की जाएगी। दो श्रेणियों में दोस्तों यह पुरस्कार दिया जाएगा, सरकारी और गैर सरकारी। इसमें प्रथम पुरस्कार विजेता को तीन लाख रुपए, द्वितीय पुरस्कार विजेता को दो लाख रुपए और तृतीय पुरस्कार विजेता को एक लाख रुपया दिया जाएगा। अगला प्रश्न है राज्य सरकार के द्वारा वृद्धावस्था पेंशन को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो आप जो दोस्तों राज्य सरकार के द्वारा वृद्धावस्था पेंशन है उसको बढ़ाकर के पंद्रह सौ रुपये कर दिया गया है। कितनी है वृद्धावस्था पेंशन मंथली? पंद्रह सौ रुपये।
अगला प्रश्न है, राज्य सरकार द्वारा किस जिले में हाईटेक मधुमक्खी पालन प्रशिक्षण केंद्र बनाने की घोषणा की गई है? यानी कि राज्य के किस जिले में हाईटेक मधुमक्खी पालन प्रशिक्षण केंद्र प्रस्तावित है? तो चंपावत जनपद में दोस्तों हाईटेक मधुमक्खी पालन प्रशिक्षण केंद्र बनाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में बैडमिंटन टूर्नामेंट इंडिया ओपन 2022 का पुरुष एकल का खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो इंडिया ओपन 2022 का खिताब दोस्तों पुरुष एकल में लक्ष्य सेन के द्वारा जीता गया है। और लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से दोस्तों? बैडमिंटन से इनका संबंध है और यह अल्मोड़ा जिले से संबंधित है। तो यह प्रश्न दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। और कॉमनवेल्थ गेम 2022 में दोस्तों स्वर्ण पदक विजेता भी कौन है? लक्ष्य सेन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। थॉमस कप का संबंध दोस्तों, थॉमस कप का संबंध भी बैडमिंटन से माना जाता है। थॉमस कप विजेता भी, थॉमस कप में जो विजेताओं की लिस्ट थी उसमें भी लक्ष्य सेन का नाम था। तो लक्ष्य सेन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, अल्मोड़ा जनपद के मूलतः निवासी हैं और बैडमिंटन टूर्नामेंट इंडिया ओपन 2022 का पुरुष एकल का खिताब भी इनके द्वारा जीता गया है। अगला प्रश्न है, हिम प्रहरी योजना का संबंध किससे है? या उत्तराखंड में दोस्तों इस प्रकार से यह प्रश्न बनेगा, उत्तराखंड में हिम प्रहरी का संबंध किससे है या हिम प्रहरी योजना का संबंध किससे दोस्तों? तो पलायन रोकथाम से हिम प्रहरी योजना का संबंध उत्तराखंड में है। और पलायन जो दोस्तों सीमांत इलाके हैं वहां पर जनता को बसाने के लिए या सीमांत इलाके जो हमारे बॉर्डर वाले एरियाज होते हैं वहां से कम लोग पलायन करें, इसलिए दोस्तों हिम प्रहरी योजना को उत्तराखंड राज्य के द्वारा शुरू किया गया है, राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया। बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों यह प्रश्न है। अगला प्रश्न है, किसके द्वारा उत्तराखंड के बारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की गई थी दोस्तों? तो पुष्कर सिंह धामी जी उत्तराखंड के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं और 23 मार्च 2022 को उन्होंने उत्तराखंड के बारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण किया है। और दोस्तों मैंने एक वीडियो स्पेशली बनाया हुआ है उत्तराखंड में कौन क्या है, करंट अफेयर्स का स्पेशल वीडियो है दोस्तों। जो भी प्रेजेंट नियुक्तियां हैं वो मैंने सभी उस वीडियो में बता रखी हैं, तो उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, व्यासी जल विद्युत परियोजनाओं के कारण उत्तराखंड का कौन सा गांव पूरी तरह जलमग्न हो चुका है या डूब चुका है? तो व्यासी जल विद्युत परियोजना दोस्तों किस जनपद में स्थित है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो यह दोस्तों हमारा देहरादून जनपद में से संबंधित है व्यासी जल विद्युत परियोजना। और कौन सी नदी पर दोस्तों यह परियोजना बनाई जा रही है? तो यमुना नदी से संबंधित है क्या व्यासी जल विद्युत परियोजना। और इसी परियोजना के कारण दोस्तों उत्तराखंड का एक गाँव है देहरादून जनपद में ही स्थित लोहारी गाँव, जो कि पूरी तरीके से जलमग्न हो चुका है या डूब चुका है। तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, व्यासी जल विद्युत परियोजना किस जनपद से संबंधित परियोजना है? देहरादून जनपद से। किस नदी पर यह परियोजना स्थित है दोस्तों व्यासी जल विद्युत परियोजना? यह दोस्तों हमारा यमुना नदी पर स्थित है, आपको यह याद रखना है। और 120 मेगावाट बिजली का उत्पादन इस परियोजना के द्वारा किया जाएगा। और इसी परियोजना के कारण दोस्तों जो हमारा लोहारी गांव है देहरादून जनपद का, यह पूरी तरह जलमग्न हो चुका है। काफी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की 2021 की रिपोर्ट के अनुसार बाघों की संख्या के अनुसार उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण 2021 की रिपोर्ट के अनुसार दोस्तों बाघों की संख्या के मामले में उत्तराखंड का भारत में तीसरा स्थान है, यानी कि सबसे अधिक तीसरे नंबर के जो बाघ हैं वह उत्तराखंड में स्थित है। पहले स्थान मध्य प्रदेश का है, दूसरा कर्नाटक का है और तीसरा उत्तराखंड का है। और इस रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड में बाघों की संख्या है चार सौ अगला प्रश्न दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है समान नागरिक संहिता को लेकर के। जैसे ही मुख्यमंत्री धामी जी मुख्यमंत्री बने थे, उन्होंने समान नागरिक संहिता को लागू करने का दोस्तों उसके लिए कमेटी बनाई थी और वहीं से एक प्रश्न एग्जाम में इंपोर्टेंट दोस्तों बनता है कि समान नागरिक संहिता का वर्णन कौन से अनुच्छेद में किया गया है दोस्तों। आर्टिकल 44 दोस्तों समान नागरिक संहिता यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड से संबंधित एक हमारी आर्टिकल है दोस्तों, जो कि हमारे उत्तराखंड के राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में हमें देखने को मिलता है। तो प्रश्न यही पूछा गया है कि उत्तराखंड सरकार द्वारा राज्य में समान नागरिक संहिता यानी कि यूसीसी कानून लागू करने के लिए किसकी अध्यक्षता में 5 सदस्यीय समिति का गठन किया गया है। या दोस्तों यह भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि उत्तराखंड राज्य में समान नागरिक संहिता को लागू करने के लिए बनी समिति के अध्यक्ष कौन है, तो वह है दोस्तों कौन, पूर्व न्यायाधीश रंजना प्रसाद देसाई जी। रंजना प्रसाद देसाई जी दोस्तों इसके हमारे अध्यक्ष हैं और इनकी अध्यक्षता में दोस्तों समान नागरिक संहिता समिति का गठन किया गया है, समान नागरिक संहिता कमेटी का गठन किया गया है। इसके अध्यक्ष कौन है, रंजना प्रसाद देसाई जी हैं, ठीक है। और 5 सदस्यीय दोस्तों यह कमेटी है। 27 मई को दोस्तों इस कमेटी का गठन किया गया है और पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा दोस्तों उत्तराखंड राज्य में समान नागरिक संहिता को लागू करने की घोषणा की गई थी 12 फरवरी को, ठीक है। ये सारे प्रश्न दोस्तों आपको याद रखने हैं, ठीक है। ऐसे दोस्तों भू कानून के अध्ययन के लिए भी एक समिति बनाई गई है जिसके अध्यक्ष कौन है, सुभाष कुमार जी हैं। तो भू कानून भी दोस्तों बहुत सी चर्चाओं में है, जैसे समान नागरिक संहिता आर्टिकल 44 दोस्तों हमारा चर्चाओं में है, डीपीएसपी के तहत आता है, नीति तत्वों के तहत। तो उसी प्रकार से दोस्तों भू कानून के लिए भी एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि भू कानून के अध्ययन के लिए कौन सी समिति बनाई गई है, उस समिति के अध्यक्ष कौन है, तो सुभाष कुमार समिति उसका नाम है और सुभाष कुमार उस समिति के अध्यक्ष हैं। दोस्तों यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है सभी, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि वर्ष 2022 के लिए उत्तराखंड के कितने व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो वर्ष 2022 के लिए दोस्तों उत्तराखंड के 4 व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जिसमें से एक व्यक्ति दोस्तों हमारे कौन, विपिन रावत जी, जो कि हमारे मेजर जनरल विपिन सिंह रावत जी के नाम से हम जिन्हें जानते हैं, इन्हें दोस्तों पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और अन्य 3 व्यक्तियों को दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पद्म भूषण उत्तराखंड से किसी को नहीं मिला है। उत्तराखंड में 2022 में दोस्तों 4 व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार मिला है। प्रथम है कौन, सीडीएस विपिन रावत जी, मरणोपरांत दोस्तों इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। और अगले दोस्तों कौन, वंदना कटारिया, वंदना कटारिया जी को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है हॉकी के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान हेतु। अगली है दोस्तों बसंती देवी जी, इन्हें भी पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है समाज सेवा के क्षेत्र में। और अगला है दोस्तों कौन, माधुरी बड़थ्वाल या माधुरी बड़थ्वाल, जिन्हें लोक संगीत और कला के लिए दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और मंथली करंट अफेयर्स में दोस्तों मैं आपको ये सारे क्वेश्चन करा चुका हूं, वहीं से मैंने ये आपके लिए टॉप 100 क्वेश्चंस के सिलेक्ट किया हुआ है दोस्तों, और यह प्रश्न आपको निश्चित ही याद करके जाने ही जाने हैं। तो वर्ष 2022 के लिए 4 लोगों को पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पहले हैं विपिन रावत जी, जिन्हें पद्म विभूषण दिया गया है, और 3 लोगों को पद्मश्री मिला है, वंदना कटारिया, बसंती देवी और माधुरी बड़थ्वाल। तो इस प्रकार से भी यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि वर्ष 2022 के लिए उत्तराखंड के कितने व्यक्तियों को या उत्तराखंड के कितने व्यक्तियों को पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो पद्म विभूषण पुरस्कार से एक व्यक्ति को, कौन, विपिन रावत जी, और पद्मश्री पुरस्कार से 3 व्यक्तियों को सम्मानित किया गया है। या फिर इनका क्षेत्र पूछा जा सकता है दोस्तों, वंदना कटारिया किस क्षेत्र से संबंधित है, हॉकी से संबंधित है, बसंती देवी समाज सेविका से संबंधित है और माधुरी बड़थ्वाल लोक संगीत और कला से संबंधित है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, देश का पहला तथा एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की स्थापना कहाँ की जाएगी या लिक्विड मिरर टेलीस्कोप दोस्तों कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? तो देवस्थल नैनीताल दोस्तों, एरीज आर्यभट्ट प्रेक्षण विज्ञान शोध संस्थान दोस्तों, यही एरीज नामक स्थान पर जो कि देवस्थल नैनीताल जनपद में स्थित है, यहाँ पर दोस्तों देश का या एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की स्थापना की जाएगी। कहाँ पे? एरीज नैनीताल में, ठीक है। और इसका निर्माण कार्य दोस्तों 2017 से शुरू हो गया था। मरकरी पदार्थ से बना हुआ है, चार मीटर का इसका व्यास है और यह भारत के साथ साथ दोस्तों चार अन्य देशों की साझेदारी से निर्मित है। तो इस प्रकार का प्रश्न भी एग्जाम में बन सकता है कि देश का या एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कितने देशों की साझेदारी से बनाया जा रहा है या कितने देशों की साझेदारी से उसकी स्थापना की जा रही है? तो दोस्तों चार देशों की, बेल्जियम, कनाडा, पोलैंड या उज्बेकिस्तान, ठीक है। ये प्रश्न दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार के प्रश्न यूकेपीएससी पूछता है, आपको याद रखना है। और देश के सबसे बड़े लिक्विड मिरर टेलीस्कोप की स्थापना कहाँ की गई है? देवस्थल नैनीताल यानी कि एरीज में की गई दोस्तों, ठीक है, जहाँ पे हमारा आर्यभट्ट प्रक्षेपण विज्ञान शोध संस्थान है, याद रखना है आपको, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, औखाण पुस्तक के लेखक कौन है? तो औखाण दोस्तों आपको पता ही है, उत्तराखंड में जो हमारे पहेलियां होते हैं तो उन्हें औखाणा या अखाड़ा पखाड़ा नाम से भी जाना जाता है। इस पुस्तक के लेखक कौन? डॉक्टर वेणीराम अंथवाल जी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य के बारहवें मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? या दोस्तों उत्तराखंड के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है, इस प्रकार से भी यह प्रश्न पूछा जाता है। तो जस्टिस विपिन सांघी जी दोस्तों उत्तराखंड राज्य के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं। अट्ठाईस जून को इनके द्वारा शपथ ली गई थी, जो कि उत्तराखंड के बारहवें मुख्य न्यायाधीश दोस्तों हैं। उत्तराखंड के दोस्तों प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो अशोक अभेंद्र देसाई जी उत्तराखंड राज्य के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। अगले प्रश्न की बात करते हैं, राज्य के किस संस्था में सुपर कंप्यूटर परम गंगा की स्थापना की गई दोस्तों? तो राज्य में दोस्तों आईआईटी रुड़की में सुपर कंप्यूटर परम गंगा की स्थापना की गई है। कहाँ पे? आईआईटी रुड़की में राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत सी डेक कंपनी के द्वारा इसका संचालन किया जा रहा है। तो किस संस्था में सुपर कंप्यूटर परम गंगा की स्थापना की गई है? तो आईआईटी रुड़की में। तो यह भी प्रश्न दोस्तों बन सकता है कि आईआईटी रुड़की से संबंधित परम गंगा किससे संबंधित है? तो सुपर कंप्यूटर से यह संबंधित है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया दोस्तों? वर्तमान में उत्तराखंड राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? वह है अनिल चंद्र पुनेठा जी। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड राज्य के नया राज्य सूचना आयुक्त किसे नियुक्त किया गया दोस्तों? तो उत्तराखंड राज्य का नया राज्य सूचना आयुक्त दोस्तों कि नियुक्त किया गया अर्जुन सिंह जी को, ठीक है। मुख्य सूचना आयुक्त अनिल चंद्र पुनेठा जी को नियुक्त किया है, जबकि नया राज्य सूचना आयुक्त दोस्तों अर्जुन सिंह जी को नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्ष 2022 की गणतंत्र दिवस पर उत्तराखंड की झांकी प्रस्तुत की गई थी, ठीक है। तो उत्तराखंड की झांकी में क्या क्या दिखाया गया था दोस्तों, यह प्रश्न आपको याद रखना है। यह तेरहवीं झांकी थी दोस्तों और उत्तराखंड राज्य ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। इसमें उत्तराखंड राज्य के सबसे आगे हेमकुंड साहिब को दिखाया गया था, उसके बाद में बीच में टिहरी बांध और डोबरा चांठी पुल को दिखाया गया था तथा बद्रीनाथ धाम को दिखाया गया था, ठीक है। और इसकी थीम थी क्या? प्रगति के पथ पर उत्तराखंड। दोस्तों यह प्रश्न इंपॉर्टेंट है कि वर्ष 2022 गणतंत्र दिवस के अवसर पर उत्तराखंड की जो झांकी प्रस्तुत की गई थी उसमें सबसे आगे हेमकुंड साहिब को दिखाया गया था, जो कि दोस्तों कहाँ स्थित है? हमारा चमोली जनपद में स्थित है, ठीक है। उसके बाद में बीच में टिहरी बांध और डोबरा चांठी पुल को दिखाया गया था, जो कि टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है, और बद्रीनाथ धाम को इसमें दिखाया गया था, ठीक है।
बद्रीनाथ धाम भी हमारा चमोली जनपद में स्थित है। और इसकी थीम क्या थी? थीम थी प्रगति के पथ पर उत्तराखंड। अगले प्रश्न की बात करते हैं, बजट 2022-23 में सरकार द्वारा सगंध पौधा केंद्र की दो क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की घोषणा कहाँ की गई है? तो सगंध पौधा केंद्र के दोस्तों दो क्षेत्रीय कार्यालय उत्तराखंड में खोले जाएंगे, एक भरसार पौड़ी गढ़वाल में और दूसरा दोस्तों चौबटिया अल्मोड़ा में, ठीक है। और 14 से 17 जून 2022 में जो ये सत्र चला था इसमें यह घोषणा की गई थी कि दो सौ सगंध पौधा केंद्र के कार्यालय खोले जाएंगे भरसार गढ़वाल में और चौबटिया अल्मोड़ा में। अगला प्रश्न है दोस्तों, चार धाम परियोजना के उच्चाधिकारी प्राप्त समिति एचपीसी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो जस्टिस ए के सीकरी को दोस्तों इस परियोजना का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। दोस्तों जो ये चार धाम परियोजना है या चार धाम प्रोजेक्ट है, इससे संबंधित प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि एक प्रश्न एग्जाम में पहले मैंने आपको करवाया भी होगा कि चोपड़ा समिति का संबंध किससे है, तो चार धाम प्रोजेक्ट में जो पर्यावरण का जो प्रभाव पड़ता है दोस्तों उसका क्या इफेक्ट है होता है या उसके अध्ययन से संबंधित समिति थी क्या? चोपड़ा समिति। क्यों उस टाइम पे इसका नाम दोस्तों चोपड़ा समिति इसलिए था क्योंकि रवि चोपड़ा उस टाइम पे इसके क्या थे, अध्यक्ष थे। लेकिन रवि चोपड़ा ने दोस्तों इससे इस्तीफा दे दिया और वर्तमान में दोस्तों जो हमारी चार धाम जो हमारा प्रोजेक्ट है, चार धाम प्रोजेक्ट के जो ये एक समिति है चार धाम प्रोजेक्ट परियोजना की जो उच्च उच्चाधिकारी प्राप्त समिति है, इसका नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया इसे जस्टिस ए के सीकरी को। अब दोस्तों इस जो समिति है इसे सीकरी समिति के नाम से जाना जाता है। तो प्रश्न बन सकता है कि सीकरी समिति का संबंध किससे है? तो चार धाम प्रोजेक्ट में पर्यावरण के पर्यावरण का जो प्रभाव है चार धाम प्रोजेक्ट से संबंधित या चार धाम चार धाम प्रोजेक्ट या प्रोजेक्ट परियोजना के उच्चाधिकारी प्राप्त समिति के अध्यक्ष के रूप में जस्टिस ए के सीकरी को नियुक्त किया गया। इन्हीं के नाम पर इस समिति का नाम सीकरी समिति के नाम से भी हम जानते हैं, ठीक है। और चार धाम प्रोजेक्ट दोस्तों आपको याद रखना है, चारों धाम आपको उत्तराखंड के क्या गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ, केदारनाथ, इन चारों धामों को जोड़ने के लिए चार धाम प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है। और चार धाम प्रोजेक्ट की टोटल लंबाई उत्तराखंड में आठ सौ नवासी या नब्बे किलोमीटर के आसपास में स्थित है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, तृतीय राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार 2020 के तहत राज्य के किस गांव को देश में सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो तृतीय राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार 2020 के अनुसार दोस्तों राज्य के घसपड़ गांव, जो कि कहां स्थित है, अल्मोड़ा में स्थित है दोस्तों, इसे देश की में सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो राष्ट्रीय जल शक्ति पुरस्कार के तहत भारत के किस गांव को या उत्तराखंड राज्य के किस गांव को देश में प्रथम सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार से सम्मानित किया गया वह है दोस्तों घसपड़ गांव, जो कि हमारा अल्मोड़ा जनपद में स्थित है। नई दिल्ली में रामनाथ कोविंद जी के द्वारा इसके यह पुरस्कार देकर उत्तराखंड राज्य के घसपड़ गांव को सम्मानित किया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वर्ष 2021 के लिए बाल साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया है? तो देवेंद्र मेवाड़ी जी को इनकी एक प्रसिद्ध रचना नाटक में विज्ञान के लिए बाल साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। यह भी अच्छा प्रश्न है। बाल साहित्य पुरस्कार अकादमी पुरस्कार 2021 किसे? देवेंद्र मेवाड़ी, नाटक में विज्ञान रचना के लिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस राज्य को आपदा न्यूनीकरण और प्रबंधन केंद्र का सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है दोस्तों? तो उत्तराखंड राज्य का जो disaster mitigation and management centre है दोस्तों, इसे दोस्तों आपदा न्यूनीकरण और प्रबंधन केंद्र का सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 प्रदान किया गया है। या दोस्तों इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है कि किस राज्य को या किस राज्य को आपदा न्यूनीकरण और प्रबंधन केंद्र हेतु सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है, तो उत्तराखंड राज्य की disaster mitigation and management centre को, ठीक है, डीएमएमसी नाम भी आप इसका देखेंगे कहीं कहीं, इसे दोस्तों सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यह भी दोस्तों एक अच्छा प्रश्न है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यह आपदा के क्षेत्र में यह दोस्तों पुरस्कार दिया जा रहा है, ठीक है। तो आपदा के संबंध में दोस्तों यह पुरस्कार दिया जा रहा है, तो आपको ये पॉइंट याद रखना है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि मां सुरकुंडा देवी मंदिर के लिए रोपवे सेवा की शुरुआत दोस्तों कब से की गई है? तो 21 अप्रैल 2022 से दोस्तों मां सुरकुंडा देवी मंदिर के लिए रोपवे सेवा की शुरुआत की गई। और यह मां सुरकुंडा देवी मंदिर कहाँ से दोस्तों? यह टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है, ठीक है। और 523 मीटर दोस्तों यह लंबा रोपवे बनाया गया है, जिसका शुभारंभ 21 अप्रैल 2022 को किया गया था। कितना लंबा है दोस्तों यह? 21 अप्रैल 2022 को इसका शुरुआत की गई थी, 523 मीटर लंबा है। और सुरकुंडा देवी मंदिर दोस्तों किस जनपद में स्थित है? तो यह दोस्तों टिहरी गढ़वाल जनपद में स्थित है, यह भी आपको डायरेक्टली याद रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि सत्रहवीं वन रिपोर्ट में उत्तराखंड के कुल वन क्षेत्रफल में कितनी की वृद्धि हुई है दोस्तों? तो जो सत्रहवीं वन रिपोर्ट आई है हमारी, इसमें उत्तराखंड के वन क्षेत्रफल में दोस्तों 2.09 किलोमीटर स्क्वायर की दोस्तों वृद्धि हुई है। और उत्तराखंड का कुल वन क्षेत्रफल हो गया है चौबीस हजार तीन सौ पाँच दशमलव एक तीन वर्ग किलोमीटर और फॉरेस्ट कवर हो गया है पैंतालीस दशमलव चार चार प्रतिशत। तो सत्रहवीं वन रिपोर्ट में उत्तराखंड के कुल वन क्षेत्रफल में कितने की वृद्धि हुई है? टू पॉइंट जीरो नाइन यानी कि दो दशमलव जीरो नाइन वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है, ठीक है। और इस प्रकार के प्रश्नों को दोस्तों अगर आपको डिटेल्स में समझना है तो वो मंथली वाली वीडियो आप देख लीजिएगा, यहाँ पर मैं आपको फिर भी शॉर्ट शॉर्ट में सभी चीज़ें दोस्तों बता रहा हूँ, ठीक है। और ये सुभाष चंद्र बोस वाला क्वेश्चन याद इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे UKPSC के लिए कि सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन पुरस्कार के उत्तराखंड की जो डीएमएमसी है या उत्तराखंड का जो आपदा न्यूनीकरण प्रबंधन है या disaster mitigation and management centre है उसे दिया गया है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, मोहम्मद सलीम का संबंध किस क्षेत्र से है जिनका हाल ही में निधन हुआ है दोस्तों? तो चित्रकारिता से मोहम्मद सलीम का संबंध था और इन अल्मोड़ा जनपद से मुख्यतः संबंधित थे। अगला प्रश्न दोस्तों कि देश का पहला जीआई यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेटर बोर्ड का गठन किस राज्य में किया जाएगा? तो देश के पहले जीआई बोर्ड का गठन दोस्तों उत्तराखंड राज्य में किया जाएगा। क्षेत्र विशेष में उत्पादित पारंपरिक और जैविक उत्पादों के संरक्षण और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने हेतु दोस्तों देश में प्रथम जीआई बोर्ड यानी कि ज्योग्राफिकल इंडिकेटर बोर्ड का गठन उत्तराखंड राज्य में किया जाएगा, ठीक है। अभी तक दोस्तों राज्य की नौ उत्पादों को जीआई टैग मिल चुका है और जीआई टैग दस वर्षों के लिए मान्य है, ठीक है। इसमें कि आपने पढ़ा होगा दोस्तों मुंशियारी की दन और थुलम को जीआई टैग दिया गया है, मुंशियारी की राजमा को भी जीआई टैग दिया गया, और भी कई सारे पॉइंट है, ठीक है। तो यह जीआई बोर्ड का गठन किस राज्य में किया गया भारत में सर्वप्रथम? तो उत्तराखंड राज्य में किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि हाल ही में राज्य की पहली मत्स्य आहार मिल की स्थापना कहाँ की गई है? तो राज्य की पहली मत्स्य आहार मिल की स्थापना दोस्तों कहाँ की गई है? उत्तराखंड के उधम सिंह नगर जनपद के काशीपुर में की गई है और वहां पर एक स्थान पड़ता है बांसखेड़ा खुर्द। तो काशीपुर के बांसखेड़ा खुर्द में राज्य की पहली मत्स्य आहार मिल की स्थापना की गई है। पॉइंट दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है उत्तराखंड फूड ग्रेन एटीएम योजना को शुरू करने वाला देश का कौन सा राज्य होगा? तो उत्तराखंड दोस्तों फूड ग्रेन एटीएम योजना को शुरू करने वाला देश का तीसरा राज्य है दोस्तों, ठीक है। पहला राज्य है हरियाणा, दूसरा राज्य है उड़ीसा, ठीक है। या इस प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य के द्वारा फूड ग्रेन एटीएम योजना को शुरू करने में कौन सा स्थान है? तो तीसरा स्थान है उत्तराखंड राज्य का, ठीक है। दोस्तों ये भी एक अच्छा प्रश्न है कि किस चीज़ में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में प्रश्न बनता है, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों नीति आयोग का एक सूचकांक जारी हुआ था, राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक, जिसमें उत्तराखंड राज्य को कौन सा स्थान मिला था दोस्तों? तो उसमें उत्तराखंड राज्य को पांचवां स्थान मिला था। तो ये दोनों प्रश्न याद रखिएगा। फूड ग्रेन एटीएम योजना को शुरू करने में उत्तराखंड राज्य का भारत में कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान है, ठीक है। और वहीं नीति आयोग के द्वारा जो राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक जारी किया गया था उसमें उत्तराखंड को कौन सा स्थान मिला था? उत्तराखंड को उसमें दोस्तों पांचवां स्थान मिला था, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, आगे में ये प्रश्न होगा भी I think. हाल ही में सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ी पाषाण निर्मित महिषमुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा की खोज कहाँ की गई है, ठीक है। तो हाल ही में सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ी दोस्तों पाषाण निर्मित महिषमुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा की खोज दोस्तों उत्तरकाशी जिले के देवल गांव में की गई है, जो कि यमुना नदी घाटी में दोस्तों यह महिषमुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा मिली है, ठीक है। और रोम के शोध पत्रिका ईस्ट एंड वेस्ट में यह जानकारी प्रकाशित की गई है कि सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ी एक महिषमुखी चतुर्भुज मानव प्रतिमा की जो मूर्ति है वह उत्तरकाशी जिले के देवल गांव में मिली है। अगला प्रश्न दोस्तों इंपोर्टेंट है कि आपदा में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने के लिए ड्रोन फोर्स का गठन करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो आपदा में फंसे हुए लोगों का रेस्क्यू करने के लिए ड्रोन फोर्स का गठन करने वाला भारत का पहला राज्य दोस्तों हमारा उत्तराखंड राज्य, जिसमें तीन सौ पुलिसकर्मियों को ड्रोन की इसमें विशेष तकनीक या तकनीक की ट्रेनिंग दी जाएगी और आपदा में फंसे लोगों का रेस्क्यू करने के लिए दोस्तों यह ड्रोन फोर्स का गठन करने वाला प्रथम राज्य बन गया हमारा उत्तराखंड राज्य। अगला प्रश्न है उत्तराखंड का पहला इंटरनेट एक्सचेंज कहाँ स्थापित किया गया है? तो देहरादून में उत्तराखंड का पहला इंटरनेट एक्सचेंज स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि योग के विकास और संवर्धन में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार 2021 से किस संस्था को सम्मानित किया गया है? तो the divine life society Rishikesh के दोस्तों योग के विकास और संवर्धन में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। ये प्रश्न दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, हाल ही में चर्चा में रहा अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का निर्माण दोस्तों उत्तराखंड के हल्द्वानी में किया जा रहा है और हल्द्वानी में गोलापार में 412 हेक्टेयर की जमीन पर दोस्तों इसका निर्माण किया जा रहा है। तो अंतर्राष्ट्रीय चिड़ियाघर का निर्माण कहाँ किया जा रहा है उत्तराखंड में? हल्द्वानी नैनीताल जनपद में किया जा रहा है। अगला दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, सविता कंसवाल का संबंध किस क्षेत्र से है? तो सविता कंसवाल जी का संबंध दोस्तों पर्वतारोहण से है। हाल ही में द्रौपदी का डांडा पर्वत श्रृंखला टू में दोस्तों आरोहण के समय पे इनकी मृत्यु भी हो गई है और उत्तरकाशी के भटवाड़ी विकासखंड के लौथरू गांव से संबंधित थी और इन्होंने माउंट एवरेस्ट भी फतेह किया था। उस टाइम पे मैंने एक करंट अफेयर बताया था, लेकिन अभी और भी अपडेट इनसे संबंधित हो गया है। द्रौपदी का डांडा उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, वहां पर दोस्तों इनकी मृत्यु हो गई है सविता कंसवाल के, ठीक है। अगला प्रश्न है, a little book of India celebrating 75 years of independence पुस्तक के लेखक कौन है? A little book of India celebrating 75 years of independence पुस्तक के लेखक है दोस्तों कौन? रस्किन बॉन्ड जी। कौन है? रस्किन बॉन्ड जी इस पुस्तक के लेखक है, ठीक है। ऐसी दोस्तों एक और पुस्तक हाल ही में आई हुई है कि बियॉन्ड द मिस्ट्री वेल, ठीक है, यह उत्तराखंड के मंदिरों पर दोस्तों यह पुस्तक लिखी गई है क्या, बियॉन्ड द मिस्ट्री वेल, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो यह है सुश्री आराधना चौहान जी, ठीक है। सुश्री आराधना चौहान जी ने एक पुस्तक लिखी है उत्तराखंड के मंदिरों पर, बियॉन्ड द मिस्ट्री वेल, तो ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों, यह इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, दीक्षा पोर्टल पर ई कोर्सेज उपलब्ध कराने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो दीक्षा पोर्टल पर ई कोर्सेज उपलब्ध कराने वाला देश का पहला राज्य बन गया दोस्तों हमारा कौन सा? उत्तराखंड। याद रखना दोस्तों, उत्तराखंड राज्य पहला राज्य बन गया है जो कि ई कोर्सेज उपलब्ध कराएगा दीक्षा पोर्टल पर, ठीक है। छठी से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं को ई कोर्सेज ज्ञानांकुरण का ऑनलाइन शुभारंभ किया गया है उत्तराखंड राज्य के द्वारा। और दीक्षा पोर्टल का संबंध किससे है यह भी पूछा जा सकता है, तो ई कोर्सेज से इसका संबंध है, शिक्षा से इसका संबंध है। और दीक्षा पोर्टल पर ई कोर्सेज शुरू कराने वाले प्रथम राज्य के रूप में दोस्तों किसको जाना जाता है, मतलब प्रथम राज्य कौन बना, तो हमारा उत्तराखंड इस, इस, इसके शुरू करने वाला प्रथम राज्य बना था, ठीक है। अच्छा, और इंपॉर्टेंट दोस्तों ये प्रश्न है, या इस प्रकार से प्रश्न भी बन सकता है कि ई कोर्सेज उपलब्ध कराने वाला है, ई कोर्सेज लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है दोस्तों, वह है हमारा उत्तराखंड, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा राज्य के किस जलाशय में सी प्लेन योजना के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है? तो गूलर भोज जलाशय जो कि उधमसिंह नगर जनपद में स्थित है और नानकमत्ता जलाशय यह भी उधमसिंह नगर जनपद में स्थित है दोस्तों। तो इन जलाशयों में सी प्लेन योजना के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि नीति आयोग के निर्यात तत्परता सूचकांक ईपीआई, ठीक है, 2021 में किस हिमालयी राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो नीति आयोग का दोस्तों निर्यात तत्परता सूचकांक ईपीआई में जो हमारा उत्तराखंड का राज्य है इसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है हिमालयी राज्यों के क्रम में, ठीक है।
और देश में अगर टोटल सभी राज्यों के क्रम में देखा जाए तो सभी राज्यों के क्रम में उत्तराखंड को सत्रहवां स्थान प्राप्त हुआ है। तो प्रश्न बन सकता है दोस्तों कि निर्यात तत्परता सूचकांक कौन जारी करता है? नीति आयोग जारी करता है। इसमें उत्तराखंड को कौन सा स्थान मिला है? सत्रहवां स्थान मिला है। जबकि निर्यात तत्परता सूचकांक में हिमालयी राज्यों के क्रम में प्रथम स्थान किसको मिला है? वह उत्तराखंड को मिला है, ठीक है। और ओवरऑल प्रथम स्थान किसको मिला था? गुजरात को मिला था। ऐसे दोस्तों मैंने आपको प्रश्न बताया, नीति आयोग द्वारा एक राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक जारी किया गया है जिसमें उत्तराखंड राज्य को पांचवां स्थान मिला है, ठीक है। ये प्रश्न भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। ऐसे दोस्तों एक हमारा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा जो अधिनियम है या राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा के तहत दोस्तों उत्तराखंड को कौन सा स्थान मिला था? तो चौबीसवां स्थान मिला था, ठीक है, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं कि किसके तहत उत्तराखंड को कौन सा स्थान मिला था, खासकर नीति आयोग के जो रिकॉर्ड्स रहते हैं या ऐसे टाइप के जो टॉपिक्स रहते हैं ये, ठीक है। ऐसे ही अभी आपने पढ़ा होगा दोस्तों राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला या बाल वाटिका के रूप में लागू करने वाला प्रथम राज्य भी कौन है हमारा? उत्तराखंड ही है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न है, राज्य सरकार के द्वारा ब्रिटिशकालीन बावन डांट नहर को पर्यटन केंद्र के रूप में विकसित किया जा रहा है, यह नहर कहाँ स्थित है? तो हल्द्वानी में दोस्तों यह नहर स्थित है, ठीक है। तो बावन डांट नहर कहाँ स्थित है दोस्तों? हल्द्वानी में यह स्थित है, फतेहपुर से लेकर लामाचौड़ तक। इसका निर्माण अठारह सौ बयासी में दोस्तों ब्रिटिशों के द्वारा किया गया था और जमीन से चालीस फुट ऊपर बावन पिल्लरों पर टिकी हुई ये नहर के रूप में जानी जाती है। अगला प्रश्न दोस्तों, दसवां गंगा क्याक महोत्सव दो हज़ार बाईस का आयोजन कहाँ किया गया? तो दसवीं गंगा क्याक महोत्सव दो हज़ार बाईस का आयोजन दोस्तों फूलचट्टी में गंगा के गोल्फ कोर्स रैपिड में इसका दोस्तों आयोजन किया गया था। कहाँ पे? ऋषिकेश में, ठीक है, ऋषिकेश में। <clears throat> अगला प्रश्न है, राज्य के किस धाम को न्यूयॉर्क की तर्ज पर हॉट सिटी बनाए जाने की घोषणा की गई है? तो केदारनाथ धाम को दोस्तों न्यूयॉर्क की तर्ज पर हॉट सिटी बनाए जाने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य का पहला आर्थिक अपराध थाना कहाँ खोला जाएगा? इंपॉर्टेंट है। तो राज्य का पहला आर्थिक अपराध थाना दोस्तों कहाँ पे? देहरादून में खोला जाएगा। कहाँ पे? देहरादून में, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे वन अनुसंधान संस्थान की नई निदेशक नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर रेणु सिंह को दोस्तों वन अनुसंधान संस्थान की नई निदेशक नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, भारतीय पर्वतारोहण संस्थान यानी कि इंडियन माउंटेनिंग फाउंडेशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो हर्षवंती बिष्ट जी बनी है। और इंडियन माउंटेनिंग फाउंडेशन का मुख्यालय कहाँ पे है दोस्तों? देहरा सॉरी दिल्ली में दोस्तों इसका मुख्यालय स्थित है और हर्षवंती बिष्ट इसकी प्रथम महिला अध्यक्ष बनी हुई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में उत्तराखंड राज्य विज्ञान परिषद यूकॉस्ट देहरादून के द्वारा किसे यंग साइंटिस्ट अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर अंजू यादव को यूकॉस्ट के द्वारा दोस्तों यंग साइंटिस्ट अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है, ठीक है। और यूकॉस्ट यानी कि उत्तराखंड राज्य विज्ञान परिषद का गठन दोस्तों कब किया गया था? तो इसका गठन किया गया था 2005 में, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार उत्तराखंड के कितने बालकों को दिया जाएगा? तो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दोस्तों उत्तराखंड के दो बालकों को दिया जाएगा, शिवम रावत और अनुराग रमोला को, ठीक है। शिवम रावत को नवाचार के लिए और अनुराग रमोला को कला एवं संस्कृति के लिए। अगला प्रश्न दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है कि राज्य में ऑपरेशन क्लीन स्वीप का संबंध किससे है? तो राज्य में ऑपरेशन क्लीन स्वीप दोस्तों चलाया जा रहा है उत्तराखंड पुलिस के द्वारा और सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों पर नजर रखने और कार्यवाही हेतु दोस्तों ऑपरेशन क्लीन स्वीप चलाया जा रहा है, ठीक है। ऑपरेशन क्लीन स्वीप का संबंध किससे दोस्तों? तो सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों पर नजर रखने हेतु या कार्रवाई के लिए उत्तराखंड पुलिस के द्वारा चलाया गया एक अभियान है क्या? ऑपरेशन क्लीन स्वीप, ठीक है। ऐसे दोस्तों उत्तराखंड में ही एक क्या एंटी करप्शन मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया गया, ठीक है। तो एंटी करप्शन मोबाइल ऐप किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है? उत्तराखंड के द्वारा। और इसका जो हेल्पलाइन नंबर है वो कितना है दोस्तों? एक हज़ार चौंसठ है। ये भी आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, किस संस्थान के द्वारा मौसम संबंधी जानकारी उत्पन्न उपलब्ध कराने के लिए किसान ऐप को लॉन्च किया गया है? तो आईआईटी रुड़की के द्वारा दोस्तों किसान ऐप को लॉन्च किया गया मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराने के लिए। तो प्रश्न बन सकता है किसान ऐप का संबंध किससे है? मौसम संबंधी जानकारी उपलब्ध कराने के लिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड राज्य से किसे राज्यसभा सीट के लिए निर्विरोध चुना गया है? तो डॉक्टर कल्पना सैनी जी को उत्तराखंड राज्यसभा सीट के लिए निर्विरोध चुना गया है। उत्तराखंड में राज्यसभा की दोस्तों तीन सीटें हैं, आपको ये डायरेक्टली याद रखना है। और निर्विरोध चुना गया है किसे? कल्पना सैनी जी को। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की पहली विधानसभा अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है या उत्तराखंड की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया दोस्तों? वह है रितु खंडूड़ी भूषण जी, ठीक है। और कोटद्वार विधानसभा से ये विधायक है और उत्तराखंड राज्य की प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष इन्हें नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, उत्तरांचल नारी शक्ति सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो पर्यावरणविद बसंती देवी जी को उत्तरांचल नारी शक्ति सम्मान से सम्मानित किया गया है, ठीक है। किसे? बसंती देवी जी को। अगला प्रश्न है दोस्तों, चार धाम सड़क चौड़ीकरण परियोजना का संबंध किससे था? तो रवि चोपड़ा समिति से था। लेकिन दोस्तों अभी आपको पता है कि रवि चोपड़ा के द्वारा इसमें दोस्तों इस्तीफा दे दिया गया है और नए इसके जो <clears throat> हमारे मतलब इनके द्वारा इसमें इस्तीफा दे दिया गया है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय आपदा प्राधिकरण ने राज्य के किस जिले में आपदा प्रबंधन संस्थान खोले जाने की सिफारिश करी है? तो चमोली जनपद में दोस्तों आपदा प्रबंधन संस्थान खोले जाने की सिफारिश की गई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में मैं गंगा बोल रही पुस्तक का लोकार्पण किया गया है, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो रमेश पोखरियाल निशंक जी इस पुस्तक के लेखक हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में उत्तराखंड के किन व्यक्तियों को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में दोस्तों उत्तराखंड के दो व्यक्तियों को, लोक गायक नरेंद्र सिंह नेगी जी और अगले हैं दीवान सिंह बजेली जी दोस्तों, इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से उत्तराखंड के दो व्यक्ति, नरेंद्र सिंह नेगी जी जिन्हें सभी लोग जानते हैं, लोक गायक के रूप में जाना जाता है, और दीवान सिंह बजेली जी जिन्हें लेखक के रूप में जाना जाता है, अल्मोड़ा से संबंधित हैं, इन्हें दोस्तों <clears throat> संगीत नाटक अकादमी से सम्मानित किया गया है। अब दोस्तों दीवान सिंह बजेली जी की कुछ रचनाएं आप देख लीजिएगा। दीवान सिंह बजेली जी की कुछ रचनाएं हैं, Mohan Upreti the man and his art, a theatre of Bhanu Bharti, a new perspective, Yantrik journey in theatrical arts of Uttarakhand culture in Delhi, और Uttarakhand culture in Delhi myriad hues of Himalayan arts, ठीक है। और संगीत नाटक अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। तो दो व्यक्ति याद रखने हैं, नरेंद्र सिंह नेगी जी और दीवान सिंह बजेली जी। अगला प्रश्न है दोस्तों, ऑपरेशन गंगा का संबंध किससे है? तो यूक्रेन में फंसे भारतीयों को निकालने हेतु दोस्तों संबंधित है क्या ऑपरेशन गंगा? अच्छा प्रश्न है ये भी। <clears throat> अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे शौर्य सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया दोस्तों? तो डॉक्टर धन सिंह रावत जी को उच्च शिक्षा एवं स्वास्थ्य सेवाओं के क्षेत्र में किए गए नवाचार के लिए उत्तराखंड शौर्य सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया। किसे? डॉक्टर धन सिंह रावत जी को। अगला प्रश्न है, हाल ही में दक्षिण एशियाई शांति एवं सुलह संस्थान का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दक्षिण एशियाई शांति एवं सुलह संस्थान का उद्घाटन दोस्तों हरिद्वार में किया गया है। या दक्षिण एशियाई शांति एवं सुलह संस्थान उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? तो हरिद्वार में स्थित है दोस्तों। और देव संस्कृति विश्वविद्यालय के परिसर में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। तो कहाँ स्थित है? हरिद्वार में दोस्तों यह स्थित है। और ऐसे दोस्तों एक और प्रश्न आपको याद रखना है कि उत्तराखंड में डॉक्टर नित्यानंद हिमालय शोध शिक्षण संस्थान कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड में दोस्तों डॉक्टर नित्यानंद हिमालय शोध शिक्षण संस्थान दोस्तों देहरादून में स्थित है। देहरादून में इसकी स्थापना हाल ही में की गई है, ठीक है। अगला प्रश्न है, स्याही देवी शीतला खेत के जंगल व जल स्रोत को बचाने हेतु कौन सा दिवस बनाने की घोषणा की गई है? तो ओण दिवस बना दोस्तों मनाने की घोषणा की गई है, ठीक है। एक अप्रैल को यह ओण दिवस मनाया जाएगा। और 2003 से जंगल बचाओ जमीन बचाओ की मुहिम यहाँ पर चलाई जा रही है। तो स्याही देवी शीतला खेत जो कि अल्मोड़ा में स्थित है दोस्तों के जंगल व जल स्रोत को बचाने हेतु कौन सा दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई है? ओण दिवस। तो प्रश्न इस प्रकार से बन सकता है दोस्तों, ओण दिवस किससे संबंधित है? तो जंगल व जल स्रोतों को बचाने हेतु संबंधित है। एक अप्रैल को यह ओण दिवस मनाया जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट द्वारा दिल्ली टू देहरादून कॉरिडोर परियोजना के लिए 12 सदस्यीय विशेषज्ञ समिति का पुनर्गठन किया गया है। तो दिल्ली टू देहरादून कॉरिडोर परियोजना के इस समिति का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? सुखबीर सिंह संधू, एस एस संधू जी को इस परियोजना का नया अध्यक्ष बनाया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में air force wing commander Vikrant Uniyal द्वारा एयर माउंट एवरेस्ट को फतेह किया गया है। इनका संबंध उत्तराखंड के किस जनपद से है? तो टिहरी गढ़वाल जनपद से दोस्तों इनका संबंध है। और दोस्तों एक बात मैं आपको और बता दूं, ये करंट अफेयर आपके खाली जनवरी से लेकर जून तक के बीच के मैं आपको बता रहा हूं, जनवरी से जून तक के बता रहा हूं, जुलाई से नवंबर तक की मैं आपको नई वीडियो दूंगा जो कि दिसंबर स्टार्टिंग वीक में ही दे दूंगा, ठीक है। बाकी मंथली करंट अफेयर्स की वीडियो मैंने हर महीने अपलोड की हुई है, तो आप चाहें तो आप उस करंट अफेयर्स की वीडियो को भी देख सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों अभी तक आपने हमारी Application डाउनलोड नहीं करी हुई है तो प्ले स्टोर से आप हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को जरूर डाउनलोड कर लें। वहाँ पर दोस्तों आपके यूकेपीएससी के पैटर्न पर ही फुल लेंथ प्रैक्टिस सेट का कोर्स भी चल रहा है, तो आप चाहें तो वहां से प्रैक्टिस सेट्स को भी अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि मानस खंड मिशन का संबंध किससे है? तो चार धाम की तर्ज पर ही कुमाऊं मंडल के पौराणिक स्थलों मंदिरों को तीर्थाटन से जोड़ने हेतु दोस्तों मानस खंड मिशन का शुभारंभ किया गया है। तो मानस खंड मिशन का संबंध किससे दोस्तों?
कुमाऊं मंडल के जो पौराणिक स्थल हैं या मंदिर हैं उसको तीर्थ स्थलों से जोड़ने से संबंधित है क्या? मानसखंड मिशन। अगला प्रश्न दोस्तों, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में उत्तराखंड राज्य कौन से स्थान पर रहा है? तो नीति आयोग द्वारा जारी राज्य ऊर्जा और जलवायु सूचकांक में उत्तराखंड राज्य दोस्तों पांचवें स्थान पर रहा है, आपको यह याद रखना है। और नीति आयोग के वर्तमान में उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी जी हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, चौथे खाद्य सुरक्षा संस्थान में उत्तराखंड राज्य का कौन सा स्थान है? ठीक है, या दोस्तों जो चौथा आपका खाद्य सुरक्षा रैंकिंग आई हुई है या राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा जो रैंकिंग आई हुई है, तो दोस्तों इसमें ना दो अलग अलग प्रकार के प्रश्न हैं। जैसे कि ये प्रश्न है एफ एस एस ए आई के द्वारा जारी चौथे खाद्य सुरक्षा संस्थान में उत्तराखंड राज्य का भारत में कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है। जबकि अगर प्रश्न पूछा जाएगा यह खाद्य सुरक्षा संस्थान में है दोस्तों, ठीक है। अगर प्रश्न पूछा जाएगा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में या राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा जो अधिकरण है में उत्तराखंड राज्य का कौन सा स्थान है, तो उसमें दोस्तों उत्तराखंड राज्य का चौबीसवां स्थान है, ठीक है। ये दो हमारे अलग अलग प्रश्न हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर राज्य के किस एएनएम को बेस्ट वैक्सीनेटर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो शांति नयाल, जिनका संबंध उधम सिंह नगर जनपद से है दोस्तों, तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर इन्हें बेस्ट वैक्सीनेटर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य की पांचवीं विधानसभा के लिए किसे प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया था? तो प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया गया था दोस्तों किसे? बंसीधर भगत जी को। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में स्वामी विवेकानंद ध्यान केंद्र की स्थापना कहाँ की जा रही है? तो ये द्यूरी गांव मायावती आश्रम के पास में चंपावत जनपद में दोस्तों स्वामी विवेकानंद ध्यान केंद्र की स्थापना की जा रही है, ठीक है। मायावती आश्रम, विवेकानंद आश्रम यह दोस्तों चंपावत में ही स्थित है और इसी के पास में स्वामी विवेकानंद ध्यान केंद्र की स्थापना की जा रही है। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चाओं में रहा निजमुला घाटी राज्य के किस जनपद में स्थित है? तो गोपेश्वर चमोली में दोस्तों यह निजमुला घाटी स्थित है। अगला प्रश्न है, राज्य की पहली लेपर्ड बेबी केयर नर्सरी बनाई जाने की घोषणा कहाँ की गई है? तो चिड़ियापुर हरिद्वार में दोस्तों राज्य की पहली लेपर्ड बेबी केयर नर्सरी बनाई जाने की घोषणा की गई है। कहाँ पे? चिड़ियापुर हरिद्वार में, ठीक है। अभी दोस्तों हाल ही में आपको पता होना चाहिए कि, कि बंदरों और लंगूरों की भी जनगणना हुई है, ठीक है। तो उत्तराखंड में बंदरों और लंगूरों की जनगणना कब प्रारंभ हुई थी? तो 2021 में वह दोस्तों जनगणना प्रारंभ हुई थी, आपको यह भी याद रखना है। और पहली लेपर्ड बेबी केयर नर्सरी बनाई जाने की घोषणा कहाँ पर की गई है? चिड़ियापुर हरिद्वार में की गई है। आपको यह प्रश्न भी दोस्तों याद रखना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहाँ पर joint civil military training programme का शुभारंभ किया है? तो मसूरी में दोस्तों ज्वाइंट मिलिट्री या joint civil military training programme का शुभारंभ किया गया था मसूरी के लबासना में लाल बहादुर शास्त्री प्रशासनिक राष्ट्रीय प्रशासनिक प्रशिक्षण अकादमी में, जिसकी स्थापना 1 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ को हुई थी, ठीक है, याद रखना है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लक्ष्य प्राप्ति में राज्य का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? तो प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के लक्ष्य प्राप्ति में दोस्तों राज्य का जो देहरादून जनपद है वह प्रथम स्थान पर रहा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में पाखरो टाइगर सफारी का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो हाल ही में पाखरो टाइगर सफारी का उद्घाटन दोस्तों नैनीताल नैनीताल के कालागढ़ टाइगर रिजर्व में किया गया है।
अगला प्रश्न है, हाल ही में किस संस्था के द्वारा उत्तराखंड में बारानी खेती परियोजना को हजार करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की गई है? तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा दोस्तों उत्तराखंड में बारानी खेती परियोजना को हजार करोड़ की स्वीकृति प्रदान की गई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस कॉलेज ने अपना सौवां स्थापना दिवस मनाया है दोस्तों? तो राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज के द्वारा अपना सौवां स्थापना दिवस मनाया गया तेरह मार्च दो हज़ार बाईस को, ठीक है। और तेरह मार्च उन्नीस सौ बाईस को दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी और तेरह मार्च दो हज़ार बाईस को इस हफ्ते सौवां स्थापना दिवस मनाया है। अगला प्रश्न दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना का लाभ बालिकाओं के साथ साथ अब बालक भी ले सकते हैं। इस परियोजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो तीस जून दो हज़ार इक्कीस को दोस्तों मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना का शुभारंभ किया गया था। अब इसमें दोस्तों अलग अलग डेट है, कहीं कहीं आपको जुलाई की डेट भी इसमें देखने को मिलेगी, ठीक है। तो दो हज़ार इक्कीस आपको मेनली याद रखना है, जून जुलाई दो हज़ार इक्कीस। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुमाऊं रेजिमेंट के द्वारा सुंदरढूंगा घाटी में स्थित माउंट दुर्गाकोट चोटी को फतेह किया गया है। इस चोटी की ऊंचाई कितनी है दोस्तों? इसकी ऊंचाई है अट्ठावन सौ मीटर, ठीक है। और सुंदर ढूंगा घाटी दोस्तों बागेश्वर जनपद में स्थित है और माउंट दुर्गाकोट चोटी जो है यह भी हमारा बागेश्वर जनपद में स्थित है। अभी दोस्तों आपको याद रखना है कि दो हज़ार बाईस के लिए ट्रैक ऑफ द ईयर किसे घोषित किया गया है? तो पिंडारी ग्लेशियर को ट्रैक ऑफ द ईयर घोषित किया गया दो हज़ार बाईस के लिए। यह पिंडारी ग्लेशियर भी बागेश्वर जनपद में ही स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसे पहला हिमालयी प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया गया है? या उत्तराखंड में किसे दोस्तों प्रथम हिमालयन प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो धूम सिंह नेगी जी, जो कि पर्यावरणविद हैं दोस्तों, इन्हें हिमालयन प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया गया है, ठीक है। और सुंदरलाल बहुगुणा जी की प्रथम पुण्यतिथि पर उनके आदर्शों और उनके कार्यों का आधार बनाकर प्रतिवर्ष उनकी स्मृति में दोस्तों हिमालयन प्रहरी सम्मान दिया जाएगा और धूम सिंह नेगी जी को प्रथम हिमालयन प्रहरी सम्मान से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस राष्ट्रीय पार्क में अत्यंत दुर्लभ आर्किड प्रजाति का पौधा गोल्डन येलो यूलोपिया पाया गया है? तो कार्बेट नेशनल पार्क की जो बिजरानी रेंज में गोल्डन येलो यूलोपिया नामक अत्यंत दुर्लभ आर्किड प्रजाति का पौधा पाया गया है। अगला प्रश्न दोस्तों, हाल ही में उत्तराखंड हाईकोर्ट का रजिस्ट्रार जनरल किसे नियुक्त किया गया है? तो विवेक भारती शर्मा जी को उत्तराखंड हाईकोर्ट का रजिस्ट्रार जनरल नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है, देश में पक्षियों की सर्वाधिक प्रजातियों के मामले में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो देश में पक्षियों की सर्वाधिक प्रजाति के मामले में दोस्तों उत्तराखंड राज्य का भारत में पहला स्थान है, ठीक है। और उत्तराखंड में पक्षियों की लगभग दोस्तों एक सौ इकहत्तर प्रजातियां पाई गई हैं। या इस प्रकार से भी दोस्तों ये प्रश्न पूछा जाता है कि हिमालयन बर्ड सर्वे के अनुसार सर्वाधिक हिमालयन बर्ड कहाँ स्थित हैं, या सर्वाधिक दोस्तों हिमालयन पक्षियों की प्रजातियां किस राज्य में स्थित हैं? तो उत्तराखंड राज्य में स्थित हैं। यह प्रश्न भी दोस्तों आपको डायरेक्टली याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, राज्य में प्रकटेश्वर पंचानन महा, महादेव शिव गुफा कहाँ स्थित है? तो राज्य में प्रकटेश्वर पंचानन महादेव शिव गुफा दोस्तों उत्तरकाशी जनपद में स्थित है और तेईस जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को इस गुफा का अवतरण किया गया था, ठीक है। और इसी कारण इस गुफा के अवतरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो तेईस जून को। तो प्रकटेश्वर पंचानन महादेव शिव गुफा दोस्तों उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है, हाल ही में राज्य में रम्माण उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया दोस्तों? तो जोशीमठ चमोली जनपद में दोस्तों रम्माण उत्सव का आयोजन किया जाता है। यूनेस्को के द्वारा विश्व धरोहर सूची में इसे शामिल किया गया था दो हज़ार नौ में। और जोशीमठ के सलोर डुंगरा ग्राम और सेलंग ग्राम में दोस्तों रम्माण उत्सव का आयोजन किया जाता है। अगला प्रश्न है, हाल ही में कुमाऊं के पहले प्रीपेड टैक्सी बूथ की शुरुआत कहाँ से की गई है? तो कुमाऊं के पहले प्रीपेड टैक्सी बूथ की शुरुआत दोस्तों काठगोदाम रेलवे स्टेशन से की गई है। कहाँ से? काठगोदाम रेलवे स्टेशन से, ठीक है। एक और दोस्तों प्रश्न यहाँ से इंपॉर्टेंट ये है कि विश्व भारती यूनिवर्सिटी का प्रथम कैंपस कहाँ खुलने जा रहा है उत्तराखंड में? तो उत्तराखंड में दोस्तों विश्व भारती यूनिवर्सिटी का प्रथम कैंपस खुलेगा नैनीताल जनपद के रामगढ़ में। कहाँ पे? नैनीताल जनपद के रामगढ़ में, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, उत्तराखंड की पहाड़ी टोपी और पारंपरिक परिधान मिर्जई को खास पहचान दिलाने वाले लोक शिल्पी कैलाश भट्ट जी का हाल ही में निधन हो गया है। इनका संबंध किस जनपद से था दोस्तों? इनका जो संबंध था चमोली जनपद से और गोपेश्वर के यह निवासी थे। इन्होंने उत्तराखंड की मिर्जई, झकोट, आंगड़ी, गाती, घुंघटी, त्यूखा, ऊनी, सलवार, इन सभी चीज़ों को दोस्तों खास पहचान दिलाने में अपना विशेष योगदान दिया था। तो प्रश्न बन सकता है कि कैलाश भट्ट जी का संबंध किस क्षेत्र से था? तो लोक शिल्पकला से दोस्तों इनका संबंध माना जाता है। हाल ही में कैंची धाम मेले का आयोजन किया गया। यह मेला प्रतिवर्ष कब लगता है? तो कैंची धाम मंदिर दोस्तों कहाँ स्थित है? यह नैनीताल जनपद में स्थित है। नैनीताल जनपद के भवाली के पास में दोस्तों यह मंदिर स्थित है और 15 जून को दोस्तों यहाँ पर प्रतिवर्ष मेला लगता है, जिसे कैंची धाम मेले के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और यह कैंची धाम मंदिर दोस्तों कहाँ? सिपरा नदी के किनारे स्थित है और बाबा नीम करौली महाराज के मंदिर के रूप में भी इसी धाम को जाना जाता है, ठीक है। कैंची धाम की स्थापना का श्रेय भी बाबा नीम करौली महाराज को ही जाता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं, हाल ही में टेस्ट क्रिकेट में सर्वाधिक तेज अर्धशतक दोस्तों टेस्ट क्रिकेट में अर्ध दोस्तों टेस्ट क्रिकेट में आ, सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं कौन? ऋषभ पंत जी, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में राज्य के जिले में ऐतिहासिक मौड़ मेले का आयोजन कहाँ किया गया? तो दोस्तों जौनपुर टिहरी में मौड़ मेले का आयोजन किया जाता है और अलगाड़ नदी के किनारे टिमरू नामक पाउडर डालकर मछलियों को बेहोश किया जाता है और मछलियों को पकड़ने के मेले के रूप में भी दोस्तों मौड़ मेले को जाना जाता है। इसका आयोजन कहाँ किया जाता है? जौनपुर क्षेत्र में दोस्तों मौड़ मेले का आयोजन किया जाता है। और कौन सी नदी के किनारे? अलगाड़ नदी के किनारे। दोस्तों ये बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों, राज्य में कब से सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है? तो 1 जुलाई 2022 से दोस्तों पूरे राज्य में या भारत में भी दोस्तों सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस संस्था के द्वारा 14 मार्च को रिसर्च डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है? तो आईआईटी रुड़की के द्वारा दोस्तों 14 मार्च को रिसर्च डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है, ठीक है। ऐसे दोस्तों एक और क्वेश्चन यहाँ से इंपोर्टेंट ये है कि मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत जो प्रदेश का या प्रदेश में पहली ड्रोन फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो रुड़की में ही दोस्तों, रुड़की में ही मेक इन इंडिया प्रोग्राम के तहत देश की प्रथम ड्रोन फैक्ट्री की स्थापना की जाएगी, ठीक है। ये कुछ दोस्तों ऐसे जो अफेयर, ये करंट अफेयर्स हैं जो कि एग्जैक्टली लगातार आपके करंट अफेयर्स में बने रहते हैं, मतलब एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको ये पॉइंट याद रखने हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, राज्य का पहला बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो किच्छा उधम सिंह नगर जनपद में दोस्तों राज्य के प्रथम बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज की स्थापना की जाएगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाल ही में छियासठ वर्ष की उम्र में मेहरबान सिंह नेगी जी का निधन हो गया। इनका संबंध किस क्षेत्र से था? तो अधिवक्ता या वकील थे दोस्तों ये। और उत्तराखंड राज्य के प्रथम महाधिवक्ता के रूप में किसको जाना जाता है? मेहरबान सिंह नेगी जी को जाना जाता है। याद रखना इंपॉर्टेंट है, इनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला प्रश्न है, राज्य सरकार के द्वारा मनरेगा जॉब कार्ड धारकों का प्रतिदिन का वेतन 204 से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो 213 रुपये कर दिया गया है, ठीक है। और पर्यावरण मित्रों का मानदेय प्रतिदिन का 500 रुपया कर दिया गया, 1 अप्रैल 2022 से इसे लागू किया गया है। तो मनरेगा में जो मनरेगा जॉब कार्ड धारक है उनका प्रतिदिन का वेतन कितना हो गया? 213 रुपया हो गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में 23वीं यूथ राष्ट्रीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ किया गया है? तो उत्तराखंड में दोस्तों इस प्रतियोगिता का आयोजन किया गया रुद्रपुर में, ठीक है। उधमसिंह नगर जनपद के रुद्रपुर में मनोज सरकार स्टेडियम में राष्ट्रीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता का आयोजन हाल ही में किया गया है। 11 अप्रैल 2022 को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा इस प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया है, ठीक है। इसमें पुरुष विजेता टीम है हरियाणा की और महिला विजेता टीम है पश्चिम बंगाल की। अगला प्रश्न दोस्तों और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किस व्यक्ति को ग्लोबल ग्रीन अवार्ड 2021 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो सत्येंद्र सिंह भंडारी जी, जो कि रुद्रप्रयाग जनपद से संबंधित है, पर्यावरण प्रेमी है, शिक्षक हैं, इन्हें ग्लोबल ग्रीन अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। कौन? सत्येंद्र सिंह भंडारी जी, ठीक है। ऐसी दोस्तों एक और प्रश्न इंपोर्टेंट है कि जो हमारा एनसीईआरटी एनसीईआरटी के नए महानिदेशक कौन है वर्तमान में? वो हैं दिनेश सकलानी जी, ठीक है, दिनेश सकलानी जी, ठीक है। मंथली करंट अफेयर्स में दोस्तों मैंने कराया हुआ है आपको। और ऐसी एक प्रश्न इंपॉर्टेंट ये है कि राष्ट्रीय जनजाति नृत्य में प्रथम पुरस्कार किस राज्य को मिला था? तो जनजाति नृत्य में दोस्तों प्रथम पुरस्कार मिला था किसे? उत्तराखंड राज्य को प्रथम पुरस्कार मिला था, ठीक है। और ऐसे दोस्तों आपका एक क्वेश्चन है कि जो हमारा अभी ये रैंकिंग आई है ना, मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का जो पुरस्कार है वह किसको दिया गया है अभी हाल ही में? तो उत्तराखंड राज्य को ही दिया गया है, ठीक है। ऐसे दोस्तों देखिए सुरकंडा रो, रोपवे की शुरुआत आपकी हो चुकी है, ठीक है। ऐसे दोस्तों एक नया रोपवे बनाए जाने की बात की जा रही है, केदारनाथ रोपवे, ठीक है, जो कि सोनप्रयाग से लेकर केदारनाथ तक हुआ, ठीक है। और एक और नया रोपवे प्रस्तावित दोस्तों जो कि आपका गोविंद घाट से लेकर हेमकुंड साहिब तक रहेगा, ठीक है, जिसे आप हेमकुंड रोपवे के नाम से भी जान सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के जो प्रश्न है दोस्तों ये आपका इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। ऐसे ही एक और अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि इंडिया के सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिले का अवार्ड किस जिले को मिला है? तो उत्तराखंड के हरिद्वार जनपद को दोस्तों भारत के सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिले का अवार्ड भी मिला हुआ है, ठीक है। तो और भी कई सारे फैक्ट हैं दोस्तों जो कि हमारे जुलाई से लेकर अगस्त तक वाली सीरीज में आएगा, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही करते हैं, मैंने आपको सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी हैं। बाकी ये जनवरी के कुछ प्रमुख दिवस हैं, आप देख लीजिएगा, ठीक है। जनवरी के प्रमुख दिवस हैं, उसके बाद में फरवरी के प्रमुख दिवस हैं, उसके बाद में मार्च के दोस्तों प्रमुख दिवस हैं, ठीक है। उसके बाद में अप्रैल के प्रमुख दिवस हैं, ठीक है। ये सभी मैं आपको मंथली करंट अफेयर्स में बता चुका हूँ दोस्तों। उसके बाद में मई के प्रमुख दिवस हैं दोस्तों ये, ठीक है। उसके बाद देखिए जून के यह प्रमुख दिवस हैं, ठीक है। और जून तक मैंने दोस्तों आपको एक करंट अफेयर करा दिया है। जनवरी से जून तक जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट थे या जो भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स थे जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, मैंने दोस्तों सिर्फ वही करंट अफेयर्स कराए हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो सभी करंट अफेयर्स को आपको अच्छे से याद करना है, अच्छे से पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं। और जुलाई से लेकर आपका दिसंबर तक की वीडियो मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा, जो इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा। बाकी मंथली करंट अफेयर दोस्तों मैं कंटिन्यू आप लोगों के लिए बना रहा हूं। अगर आप मंथली करंट अफेयर्स को पढ़ना चाहते हैं तो आप जनवरी से लेकर अभी तक की वीडियो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी दोस्तों। और हाँ, एक और चीज़ कहना चाहूँगा दोस्तों, अभी तक अगर आपने अच्छी तरीके से रिवीजन नहीं किया हुआ है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर स्थित सभी पोस्टमार्टम क्लासेस को आप लोग जरूर देख लीजिएगा। आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए ये क्लासेज बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। परीक्षा वाणी की जो क्लास है उसको भी, और कुछ मैराथन क्लासेज है हमारे चैनल पर, आप उनको भी जरूर देख लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।